Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Study Hub. हमने टॉपिक स्टार्ट किया था art and culture of India, जिसमें हमने fairs and festivals of India पढ़ लिया है। इसके साथ ही हमने classical and folk dances of India भी पढ़ लिया है और art and craft of Jammu and Kashmir in India वो हमने पढ़ लिया। तो आज हम पढ़ेंगे ट्राइब्स ऑफ इंडिया। ठीक है, इंडिया में जनजातियाँ कौन-कौन सी स्टेट्स में कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन सी रहती हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। सभी स्टेट्स की ट्राइब्स हम वन बाय वन याद करेंगे, हम पढ़ेंगे। ठीक है, ये Jkssb के लिए भी और बाकी सभी एग्जाम्स के लिए भी इम्पॉर्टेंट रहने वाला है लेक्चर। हमारे सभी लेक्चर्स हैंड रिटन फॉर्म में बनाए गए हैं, तो हमारे यूट्यूब चैनल Study Hub पर ज़रूर विजिट करें और हमारे सभी लेक्चर्स ज़रूर देखें, आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो ट्राइब्स बेसिकली है क्या? Tribe is a group of people जिनकी कॉमन एंसेस्टर्स हैं, कॉमन कल्चर है और वो एक एनक्लोज्ड सोसाइटी के अंडर रहते हैं। ठीक है, और इसी के साथ जो ट्राइब्स हैं इंडिया में कहाँ कहाँ से इमर्ज होकर आई हैं, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कहाँ से इमर्ज होकर आई हैं, कौन सी, अ, रेशियल ग्रुप से इमर्ज होकर आई हैं, तो कुछ जो रेशियल ग्रुप्स हैं उनके नाम इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं, जैसे कि नेग्रिटोस, प्रोटो एस्ट्रोलाइट्स, इसी के साथ ही मंगोलाइट्स और मेडिटेरेनियन। ठीक है, इससे ज़्यादा आपको कुछ ज़्यादा याद नहीं रखना है। तो ये जो फोर रेशियल ग्रुप से इमर्ज होकर ट्राइब्स जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में है वो इमर्ज हुई हैं। ठीक है, शेड्यूल्ड ट्राइब होती हैं ट्राइब्स बेसिकली। तो सबसे पहले जम्मू एंड कश्मीर की जो, अ, प्रोमिनेंट ट्राइब्स हैं जिनकी सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है जम्मू एंड कश्मीर में, वो हम पढ़ेंगे। ठीक है, पहले जम्मू एंड कश्मीर को, तो सबसे ज़्यादा जो प्रोमिनेंट ट्राइब्स हैं जम्मू एंड कश्मीर में वो हैं गुज्जर्स। ठीक है, बकरवाल, गद्दी, सिप्पी, बाल्टी, बेरा, दर्द, शिन। पहली तीनों के अलावा जो इम्पोर्टेंट ट्राइब्स हैं वो हैं बोथ, बोडो, बोतो। ठीक है, ये दोनों ट्राइब्स जो हैं ये इम्पोर्टेंट हैं। भोतियाज हैं, अ, मौन हैं, ये सभी जो हैं ये जम्मू एंड कश्मीर की ट्राइब्स हैं। जो मेन इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी है वो मैंने आपको मार्क कर दिया है। ठीक है, बाल्टी ट्राइब भी है, कुछ आपको ट्राइब्स कॉमन भी देखने को मिलेंगी कुछ स्टेट्स में, ठीक है, तो इस बात का भी ध्यान रखना। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट द्वारा शेड्यूल्ड ट्राइब ऑर्डर पास किया गया था 1989 में, जिसमें फर्दर अमेंडमेंट्स की गई 1991 में और 2014 में, ठीक है। इसके अलावा रिसेंटली अमेंडमेंट की गई है 2024 में, जिसमें कुछ कम्युनिटीज़ को इंक्लूड किया गया एसटी की कैटेगरी में, ठीक है। जिस तरह से पहाड़ी एथनिक ग्रुप है, पदरी ट्राइब है, कोली ट्राइब है, गद्दा ब्राह्मण्स हैं, तो इन्हें इंक्लूड किया गया है एसटी की कैटेगरी में, ठीक है। ये जो एक्ट पास किया गया ये लोकसभा में पास हुआ है सिक्स्थ फरवरी 2024 में और राज्यसभा में नाइन्थ फरवरी 2024 में। तो इसे आप नोट डाउन कर सकते हैं अगर आप साथ ही साथ ये जो नोट्स हैं ये प्रिपेयर कर रहे हैं तो, ठीक है। इसके अलावा कुछ फैक्चुअल चीज़ें हैं, जिस तरह से आ, कुछ फर्स्ट जो सेंसस कंडक्ट करवाए गए थे एसटी पॉपुलेशन के लिए वो हुए थे 2001 सेंसस में, ठीक है। और जो सेंसस 2011 में कंडक्ट करवाए गए उसके अकॉर्डिंग जो एसटी की पॉपुलेशन रही स्टेट में जम्मू एंड कश्मीर में वो रही fourteen lakh ninety three thousand two hundred double nine, ठीक है, टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन, ठीक है। ये एसटी की पॉपुलेशन रही जम्मू एंड कश्मीर की, ठीक है। इसके अलावा कुछ चीज़ें हैं जिस तरह से हाईएस्ट जो शेड्यूल्ड ट्राइब है पॉपुलेशन में वो कहाँ पर है या लोएस्ट कहाँ है, लीस्ट कहाँ पर है, तो हाईएस्ट जो है वो कारगिल में है 86.89 परसेंट और लीस्ट पॉपुलेशन जो शेड्यूल्ड ट्राइब की है वो है रियासी में 28.08 परसेंट, ठीक है। तो इसी के साथ जम्मू एंड कश्मीर की फैक्चुअल चीज़ें हैं ये भी हमने पढ़ ली हैं, यही एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। इसके बाद बात करें हिमाचल प्रदेश के ट्राइब्स की, तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो मेन ट्राइब है, जो प्रोमिनेंट ट्राइब है वो है गद्दीज़, ठीक है। उसके बाद गुज्जर्स हैं, जैसे कि मैंने बोला कि आ, कुछ कॉमन ट्राइब्स भी आपको देखने को मिल सकती हैं। लांबा है, भोत है, खास है, ये सभी हिमाचल प्रदेश की ट्राइब्स हैं।
नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश की, तो बक्सा ट्राइब है, थारू ट्राइब है। Observe Diwali as event of sorrow, यहाँ पर जो दिवाली त्यौहार है, फेस्टिवल है, वो as a event of sorrow जो है वो कहा जाता है। थारू, राजी है, कोल है, भील ट्राइब है, ठीक है। कुछ और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो पूछे जा सकते हैं वो भी हम समझेंगे। बिहार की जो इम्पोर्टेंट ट्राइब्स हैं वो है मुंडास, बिरजिया, असुर, बिरहोर, पारहिया, ठीक है। मध्य प्रदेश की इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट ट्राइब जो है वो है गोंद ट्राइब। ये लार्जेस्ट पॉपुलेशन है एमपी की, इस ट्राइब की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है एमपी में, और ये सेकंड लार्जेस्ट ट्राइब है इंडिया में, ठीक है। तो जो फर्स्ट लार्जेस्ट ट्राइब है इंडिया में वो है राजस्थान की भील ट्राइब। इसके बाद बेगा है, कमर है, मुरियाज है, ठीक है, कोल, खोंद, ये सभी ट्राइब्स जो है मध्य प्रदेश की हैं। इसे आप किसी तरह जैसे ट्रिक से याद कर सकते हैं अपने हिसाब से, जिस तरह से भी आपको याद रहता है, या रिपीट रिवीजन चाहिए अगर सब चीज़ें याद रखनी है। उसके बाद राजस्थान भील ट्राइब जो है ये लार्जेस्ट पॉपुलेशन है इंडिया में, जैसे कि मैंने पहले बताया, और सेकंड लार्जेस्ट जो है अभी हमने पढ़ा यहाँ पर मध्य प्रदेश की गोंद ट्राइब, ठीक है। नेक्स्ट बात करें राजस्थान की सहारिया है, ये मोस्ट बैकवर्ड है राजस्थान की ट्राइब। कमर है, ठीक है। इसके बाद महाराष्ट्र की है वारलिस ट्राइब, खोंद ट्राइब और रथावा ट्राइब, ठीक है। ये जो तीनों ट्राइब्स हैं इनकी पिक्चर्स जो हैं ये लगा रखी हैं यहाँ पर। झारखंड की भूमजी है, गोंद है, तो कंफ्यूज मत होना, जो कुछ कॉमन ट्राइब्स होंगी वो आपको अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। खारिया ट्राइब है, मुंडास ट्राइब है, सथल ट्राइब है, लार्जेस्ट पॉपुलेशन इन झारखंड किसकी है? सथल ट्राइब की। तो ये भी क्वेश्चन जो है वो बनता है कि सबसे ज़्यादा झारखंड में जो ट्राइब है वो कौन सी है, वो है सथल ट्राइब, ठीक है। मोस्टली आपको जम्मू एंड कश्मीर का ही पूछा जाएगा अगर JKSSB की बात करें तो। छत्तीसगढ़ की जो ट्राइब्स हैं वो हैं Khond tribe, Agaria tribe, Mavasi and Murias, ठीक है। ओडिशा की है कोंधा ट्राइब, आंध्र प्रदेश की है चेंचस, ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्राइब है, ओडिशा की भी है ये चेंचस, ठीक है। उसके बाद कोलम केरला की है मोपलाज, उरालिस, इरुला, ठीक है। कर्नाटक की है अदियान ट्राइब और तमिलनाडु की है कोटाज इंपॉर्टेंट है, टोडस इंपॉर्टेंट है, मलयाली इंपॉर्टेंट है।
सिक्किम की है भूतिया, ये इंपॉर्टेंट है। लेपचाज इंपॉर्टेंट है। आसम की है बोडो ट्राइब, इसके द्वारा बागुरुम्बा डांस किया जाता है, हमने डांसेस में भी पढ़ा था, फोक डांसेस में। मिकिर्स है, चकमा है, हेजोंग है, ये सभी ट्राइब जो हैं आसम की हैं। Then Nagaland की कुकिर है, मिकिर है, नागाज हैं। तो आपको ये नाम जो है वो याद आ रहे होंगे अगर आपने हिमालयाज़ पढ़े हैं तो, मिकिर माउंटेन्स, नागाज हैं। उसके बाद मेघालयज़ हैं तो चकमा ट्राइब है, गारोज हैं, हेजोंग, जयंतियाज, ये इंपॉर्टेंट ट्राइब है जयंतियाज, खासिस। मणिपुर की कुकी ट्राइब है, नागाज हैं। Then Mizoram की ब्रू है, लुशाई है। तो आप किसी तरह ट्रिक से भी चीज़ें याद कर सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट ट्राइब्स हैं वही हमने लिखी हैं, इसके अलावा भी काफ़ी सारी जो हैं ट्राइब्स हैं इन जगहों पर, इन स्टेट्स में। अरुणाचल प्रदेश की है अपातानिस, इम्पोर्टेंट है, ईदू है, डाफला है, लाम्बो है, ये सभी अरुणाचल प्रदेश की ट्राइब्स हैं। अंडमान निकोबार आइलैंड में है ओंगिस है, जरावस है, ये ओल्डेस्ट ट्राइब है तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। सेंटिलेस है, ठीक है। तो इसी के साथ जो ट्राइब्स का लेक्चर है ये एंड होता है। अगर आपको हमारे वीडियो लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, अगर आप इंजॉय कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम किसी और टॉपिक के साथ आएंगे। Till then bye bye, take.